सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और जुड़े रहिए हमारे साथ, पाइए सभी तरह।
तो हाय दोस्तों, आज मेरे पास है फॉर्म एक सौ बारह। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मेरे को फॉर्म मैं आपको फॉर्म एक सौ बारह भरना सिखाऊंगा। मैंने एक वीडियो बनाई है जिसका मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और आई आइकॉन में दे दूंगा। उस वीडियो में मैंने फॉर्म नंबर एक सौ बारह जो सीए स्टूडेंट जो आर्टिकलशिप कर रहे हैं, अगर आप वो कोई भी कॉरेस्पॉन्डेंस या रेगुलर कोई भी कोर्स कर रहे हैं, चाहे आप कॉरेस्पॉन्डेंस कोर्स ही क्यों ना कर रहे हो, आपको ICAI से परमिशन लेनी होती है फॉर्म एक सौ बारह भर के। तो इस फॉर्म को भरना सिखाऊंगा मैं इस वीडियो में। और अगर आपको इस फॉर्म से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है कि आपको कब भरना है, आपको कोई डाउट है, तो उसके लिए मैंने एक फुल फ्लैश वीडियो बनाई है जिसमें कि मैंने इस फॉर्म के सभी एस्पेक्ट को, को क्लियर किया है। तो आप पहले उस वीडियो को देखिए, फॉर्म एक सौ बारह को समझिए, then आप जब भर रहे हैं और आपको कोई दिक्कत आ रही हो तो आप इस वीडियो को भरते टाइम रेफर कीजिएगा दोस्तों। और इस वीडियो में पूरा फॉर्म भरना सिखा रहा हूँ आपको। तो आइए शुरू करते हैं फॉर्म एक सौ बारह का प्रोसेस।
Form number one one two में सबसे पहले यहाँ पे जो फर्स्ट पॉइंट है उसमें डालना है आपको अपना नेम, सेकंड पॉइंट में डालना है आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर जो ICAI के साथ आपका एस आर एन है वो, थर्ड में डालना है आपकी जब आर्टिकलशिप स्टार्ट हुई है, date of commencement of your articleship, और फोर्थ में डालना है आपको अपने एम्प्लॉयर का नेम, जो आपके एम्प्लॉयर हैं उनका नेम डालना है, ना कि अपनी कंपनी का नाम। उसके बाद जब फिफ्थ पॉइंट आता है तो उसमें आपको डालना है course for which permission is sought. अब आपको यहाँ पे कोर्स का नाम डालना है। फॉर एग्जांपल अगर आप बीकॉम कर रहे हैं या बीकॉम ऑनर्स कर रहे हैं, एमकॉम कर रहे हैं, कंपनी सेक्रेटरी कर रहे हैं, तो जो भी आप कोर्स कर रहे हैं वो यहाँ पे आपको मेंशन करना है। सिक्स में डालना है hours of work in the office of employer. अब ये ध्यान रखिएगा जो आवर्स ऑफ वर्क आपको यहाँ पे डालने हैं वो मेंशन करने हैं कि आपके ऑफिस के टाइम क्या है, जो ऑफिस के टाइम होने चाहिए as per I C A I guidelines जो नीचे इसमें लिखे हैं, उसमें लिखा गया है नीचे कि बिफोर नाइन और आफ्टर सेवन पी एम नहीं हो सकते। तो आप बड़े यहाँ पे ऑफिस के जो आवर्स हैं वो देख के डालिएगा। उसके बाद डालना है सेवन्थ पॉइंट में whether the course involve any attendance of class, yes और नो। मतलब अगर आप येस करते हैं, अगर आपके कॉलेज में कोई क्लास लगती है तो आपको यहाँ पे करना है येस, नहीं अगर वो कॉरेस्पॉन्डेंस कोर्सेज में कोई क्लास की रिक्वायरमेंट नहीं होती तो आपको नो करना है। लेकिन अगर आपने येस किया तो आपको कॉलेज के आवर्स भी यहाँ पे डालने होंगे। अब ध्यान रखिएगा जब आप यहाँ पे कॉलेज के आवर्स डालेंगे तो कॉलेज के जो आवर्स हैं जिसमें आपको क्लास अटेंड करनी है वो क्लैश नहीं होनी चाहिए आपके ऑफिस के आवर्स के साथ। तो कॉलेज टाइम जो है वो अलग होना चाहिए और ऑफिस का टाइमिंग अलग होना चाहिए अगर आपकी क्लास इन्वॉल्व होती है तो। क्योंकि आर्टिकलशिप के साथ आप जब आर्टिकलशिप का आपका वर्किंग आवर चल रहा है उसके दौरान आप कोई कॉलेज नहीं अटेंड कर सकते, तो आवर्स मैच नहीं होने चाहिए। उसके बाद पूछा है कॉरेस्पॉन्डेंस कोर्स है, प्राइवेट स्टडीज़ है, क्या है ये। Date of joining the said course, यहाँ बहुत ध्यान से आपको डालना है जो आप डेट ऑफ ज्वाइनिंग डालते हैं, क्योंकि देखिए डेट ऑफ ज्वाइनिंग से ही आपको तीस दिन की जो डेट की दी जाती है, मतलब you have to submit your form within thirty days. तो आप देख लीजिएगा अभी डेट ऑफ ज्वाइनिंग डाल दीजिएगा, नहीं तो फिर आपको अगर थर्टी डेज से ज़्यादा हो चुके हैं तो पेनल्टी अकॉर्डिंगली आपको फिर एक पेनल्टी भी इनकी पे करनी होगी, कॉन्डोनेशन लेटर लगता है, पेनल्टी लगती है, तो वो भी आपको देनी होगी जिसकी डिटेल्स फॉर्म के लास्ट में दी हुई है। ड्यूरेशन ऑफ कितने साल का ये कोर्स है, ईयर्स में आपको डालनी है। Subject taken for the said course, यहाँ पे आपको सब्जेक्ट मेंशन करिए। देखिए यहाँ पे कॉलम है तीन, अब आप सोचेंगे कि मेरी सारे सब्जेक्ट कैसे आएगी इसमें, तो देख लीजिए कि एडजस्ट करके डाल दीजिएगा कि नहीं आती है तो मेन मेन सब्जेक्ट आप मेंशन कर दीजिएगा यहाँ पे।
उसके बाद डालनी है date, place, signature of article assistant. आपको अपने सिग्नेचर करके अपना एस आर एन लिखना है। अब ये जो पॉइंट, अगला जो कॉलम, अगला जो हेडिंग यहाँ पे आया है वो है certificate from the college. But ये अप्लाई किसको है, देखिए applicable to the student who have join the college prior to the joining of C A course. ये उन पे अप्लाई है कि सीए कोर्स करने से पहले अगर आपने मतलब कॉलेज ज्वाइन कर लिया था और यहाँ पे कॉलेज के आवर्स भी, अगर यहाँ पे आपको कॉलेज जाना पड़ रहा है तो आपको यहाँ पे आके साइन करवाने की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि यहाँ पे लिखा है कि भाई is a student of the college, hours भी यहाँ पे मेंशन है। तो अगर आपके कॉलेज आवर्स यहाँ पे हैं, आप जाते हैं कॉलेज, तो आपको अपने कॉलेज के प्रिंसिपल, नेम, एड्रेस, उस कॉलेज से अटेस्टेशन की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। उसके बाद देखिए applicant who propose to join the course आप at the time of joining the C A और सब्सिक्वेंट, जिसने बाद में वो कोर्स ज्वाइन किया है या at the time of joining C A जो करा है कोर्स ज्वाइन, उनके लिए ये वाला सर्टिफिकेट लगाना है उनको अपने कॉलेज से। अगर वो कोई ऐसा कोर्स कर रहे हैं जिसमें क्लासेस एप्लीकेबल हैं तो उनको यहाँ पे ये अप्लाई करना है। उसके बाद जो यहाँ पे देखिए, अगर मैं बात करूं इस लाइन में लिखा गया in case the student is pursuing correspondence course he is not required to obtain the said certificate. जैसे कि जनरली सीए स्टूडेंट करते हैं, हम लोग कॉरेस्पॉन्डेंस कोर्स ही करते हैं मोस्टली। तो हम अगर कॉरेस्पॉन्डेंस कोर्स कर रहे हैं जिसमें कोई क्लासेस नहीं है तो आपको ये सर्टिफिकेट का चक्कर कोई नहीं है। In case the student is not in a position to obtain certificate from the college, he can submit a copy of prospectus containing detail about the college hours. अगर कोई किसी कारणवश आप नहीं ले सकते ये सर्टिफिकेट, कुछ है दिक्कत है, तो आपको प्रोस्पेक्टस देना होगा कॉलेज के, जिसमें कि ये मेंशन हो कि आपके कॉलेज की टाइमिंग क्या है। ये रिकमेंडेशन ऑफ एम्प्लॉयर वाला जो कॉलम है ये आपको फिल करना ही है, मतलब हर स्टूडेंट पे अप्लाई है, जिसमें कि आप प्रिंसिपल कह रहे हैं कि हमारे ऑफिस का टाइमिंग ये है, तो ऑफिस का टाइमिंग मैच हो जो आपने लिखा हो और जो प्रिंसिपल वाले कॉलम में आप लिख रहे हो। उसके बाद आपको अपना नाम लिखना है एंड then यहाँ पे required to attend the class में अगर कोई है तो डाल दीजिए, अदरवाइज उसको आप खाली छोड़ दीजिए और अपने प्रिंसिपल के यहाँ पे साइन करवा लीजिए। Then आपको उनके सिग्नेचर करवाने हैं, मेंबरशिप नंबर, डेट, प्लेस डालना है। एंड then अगर अगला जिसे फॉर्म एक सौ बारह होता है कि अगर आप किसी और बिजनेस या कोई और ऑक्यूपेशन में हो ड्यूरिंग your articleship, तो आपको यहाँ पे उसकी डिटेल देनी होती है। तो अगर आप पे एप्लीकेबल है तो इसकी डिटेल भी भर दीजिए। इसके साथ अगर आपकी कोई लेट फीस होती है तो डी डी लगाना होता है आपको, और कॉलेज के जो डॉक्यूमेंट है वो आपको इसके साथ अटैच करने होते हैं, जिससे कि ये पता लगे कि जो आपने डेट ऑफ ज्वाइनिंग यहाँ पे बताई है वही आपकी डेट ऑफ ज्वाइनिंग है, कोई आपका registration letter, कोई फी की रिसिप्ट या कुछ भी ऐसा आपको एज ए सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट भी लगाना होगा। और अगर आप कोई फर्स्ट कोर्स के लिए पहले एक सौ बारह भर चुके हैं और आप दोबारा दूसरे कोर्स के लिए एक सौ बारह भर रहे हैं तो आपको उस फर्स्ट कोर्स की जो कंप्लीशन का सर्टिफिकेट है वो भी इसके साथ लगाना होगा। अगर आप नीचे आ जाएंगे, ये फॉर्म खत्म हो चुका है, पर कुछ गाइडलाइंस है इस फॉर्म की, वो आप पढ़ लीजिएगा। वैसे most of the guidelines I have shared with you, आप देख लीजिएगा। इसमें वही वर्किंग आवर्स की बात की गई है। और यहाँ पे देखिए एक और बात की गई है, जो नॉर्मल वर्किंग आवर है should not start after eleven and and before पाँच, तो ये भी ध्यान रखिएगा कि ग्यारह के बाद और पाँच से पहले भी नहीं होने चाहिए खत्म।
ठीक है। उसके बाद ये ये रूल्स बताए गए हैं और नीचे यहाँ पे फीस बताई गई है जो लेट फीस है। तो इसके चक्कर में मैं इन्फेसिस करता हूँ कि आप form number one one two भर दें ताकि किसी की भी लेट फीस कभी ना लगे। तो विद इन टाइम इसको भर दीजिएगा। और अगर आपको कोई डाउट होता है, कोई स्पेसिफिक टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे बताइएगा और शेयर कीजिएगा इस वीडियो को दोस्तों के साथ ताकि उनकी पेनल्टी बच सके। बाय बाय दोस्तों।